जय हिंद दोस्तों, चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने क्या कहा है, 91 plus 92 plus 93 dot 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 one one ten is equal to, यानी एग्जामिनर ने क्या कहा कि इन सब का सम कीजिए और सम करके बताइए कि इसमें से कौन सा है। तो इसके दो तरीके हैं, एक तो हम तरीका यूज़ करेंगे एपी वाला, क्योंकि इनके बीच का जो डिफरेंस आ रहा है वो ऑलवेज क्या आ रहा है, वन वन आ रहा है। तो इसमें ए वन जो फर्स्ट टर्म होगी मेरे पास वो 91 होगी और ए एन यानी लास्ट टर्म जो होगी मेरे पास में वो 110 होगी। तो हम जिस फॉर्मूले का यूज़ करेंगे एपी का सम का, एस एन is equal to में एन बाय में टू और फर्स्ट टर्म प्लस का ए एन मतलब लास्ट टर्म, इसका यूज़ करेंगे। लास्ट टर्म जो होती है मेरी ये होती है ए एन। तो पहले मुझे टर्म निकालना पड़ेगा, एन निकालना पड़ेगा, उसके लिए ए एन is equal to में ए प्लस का एन माइनस का वन डी, ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे। तो ये वन टेन हो गया आपका, is equal to में ए की वैल्यू कितनी है आपकी 91 हो गया आपकी, प्लस का एन माइनस का वन और ये डी की वैल्यू वन हो गई। तो 91 जाके यहाँ से माइनस करेंगे तो ये नाइन हो जाएगा, नाइन हो जाएगा तो ये मेरे पास में 19 हो जाएगा। और ये जब एन, एन माइनस वन बराबर में होगा तो यहाँ जाके मेरे पास प्लस में हो जाएगा एन, तो एन क्या हो जाएगा मेरे पास में आपका ट्वेंटी is equal to में एन हो जाएगा। ये मेरे पास एन की वैल्यू होगी। अब इसी वैल्यू को हम यहाँ रखेंगे तो ट्वेंटी जब यहाँ रखेंगे ट्वेंटी बाई टू यानी कि टेन हो जाएगा, टेन। ए की वैल्यू कितनी है 91 और ए एन की वैल्यू 110 है, तो इसमें जोड़ेंगे तो क्या आएगा वन ज़ीरो और ये कितना हो जाएगा आपका ये टू। इसको मल्टीप्लाई करेंगे टेन से तो टू जी टू ज़ीरो वन ज़ीरो, यही इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन बी होगा। या तो आप इस तरह से कर लीजिए, नहीं तो एक सिंपल सा तरीका है आपके पास में, वन प्लस का टू प्लस का थ्री प्लस का फोर एन टर्म, तो इसका फॉर्मूला था सम निकालने का एन एन प्लस का वन बाय में टू, इस तरह से निकाल लीजिए। तो पहले मैं सम निकालूंगा एक से लेकर वन टेन तक का, तो एक से लेकर वन टेन तक का निकालूंगा तो वन टेन इन टू में कितना हो जाएगा मेरे पास में वन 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 और बाय में क्या हो जाएगा आपका टू, तो ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव, यानी कि ये हो जाएगा फिफ्टी फाइव। तो फिफ्टी फाइव को मल्टीप्लाई करूँगा तो फाइव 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 फिर फाइव फाइव और फाइव, तो ये मेरे पास पाँच जीरो ये एक और ये छः, ये मेरे पास इसका सम आ गया। अब मैं क्या निकालूंगा, वन से लेकर नाइन्टी तक का निकालूंगा, तो नाइन्टी की वैल्यू रखूंगा तो ये नाइन्टी इंटू में नाइन्टी वन बाय में टू करूंगा, तो ये कितना हो जाएगा आपका पैंतालीस, फोर्टी फाइव। तो पैंतालीस से मल्टीप्लाई करूंगा तो पाँच और नौ पंचे पैंतालीस और ये हो जाएगा चार और नौ चौ छत्तीस, ये पाँच नौ और ये कितना हो जाएगा जीरो और चार, तो ये फोर ज़ीरो नाइन फाइव, इसमें से काटा तो जीरो आएगा, ये वन बचेगा, ये जीरो आएगा और ये मेरे पास कितना बचेगा टू। तो यानी कि ऑप्शन बी जो है वो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। I hope आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।